जय हिंद दोस्तों, एक छोटी सी जानकारी आपको बताना चाहूँगा जो साइबर ठगी से संबंधित है। साइबर ठग अलग अलग तरीके अपनाते हैं लोगों को ठगने के। ऐसी एक घटना और बता देता हूँ मैं आपको कि ज़्यादातर ये लोग भीड़ भाड़ वाले जगह पे, जैसे रेलवे स्टेशन, बस स्टैंड, जहाँ आप खड़े रहते हैं, वहाँ कोई अनजान व्यक्ति आपके पास आता है और आपसे अपना मोबाइल माँगता है। क्यों माँगता है कि मेरे मोबाइल में या तो बैलेंस नहीं है, या ऐसे कह सकता है कि मेरा मोबाइल कहीं खो गया है या बस में रह गया है, ठीक है। अब वो क्या करता है, अपने दोस्त साथी जो साइबर ठग होता है, एक्सपर्ट होता है, उसके पास फ़ोन करता है। उसके पास फ़ोन करेगा और उसके पास वो नंबर जाएँगे और वो उसी नंबर पे ओटीपी भेजेगा और वो लड़का जो आपसे मोबाइल लिया, वो लड़का वो ओटीपी देखकर अपने दोस्त को बता देता है और आपका फ़ोन हैक कर लिया जाता है और अपने को पता तक नहीं चलता। अब इस संबंधित आपको करना क्या है कि अगर ऐसा लगता है कि वास्तव में इसके साथ कोई हादसा हुआ है तो आप अपना मोबाइल अपने हाथ में रख के उसके नंबर मिला कर दें और हैंड फ्री करके बात करवाएँ। ज़्यादातर क्या होता है कि वो लड़का मोबाइल लेकर के आपसे दूर होके बात करने की कोशिश करता है। ये घटना रियल है, मेरे साथ खुद के साथ घटी हुई है। तो ज़्यादातर यही होता है कि वो आपको मोबाइल लेगा हाथ में और दूर हो जाएगा आपसे, क्योंकि उसको ओटीपी बताता है। तो आपको अपना मोबाइल उसके हाथ में नहीं देना है, उसको बोलना है भाई नंबर बता, मैं मिला के देता हूँ और हैंड फ्री करके बात करवा दीजिए, तो पता चल जाएगा कि असली है या नकली है। तो इन ठगों से सावधान रहना है और अपने ज़्यादातर दोस्तों तक ये वीडियो को शेयर भी करना है। ये आपकी जिम्मेदारी है, ये मेरी जिम्मेदारी मैंने पूरी कर दी कि वीडियो बनाकर आपको सूचना दी। अब ये आपकी जिम्मेदारी है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। ठीक है, जय हिंद।